अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कश्मीरी चिकन मसाला की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है, घर के मसालों के साथ ही बन जाता है, फटाफट से इजीली बन जाता है। तो देर किस बात की, हम फटाफट इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लिया है एक किलो बोन वाली चिकन। हम इसमें ऐड करेंगे नमक, आधा चम्मच हल्दी और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और चिकन को हम एटलीस्ट आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रखेंगे। अगर आपके पास वक्त ज़्यादा हो तो आप एक घंटे के लिए मैरिनेट कर दें। अब यहाँ मैंने तीन से चार टेबलस्पून राई का तेल गरम किया है। जब राई का तेल एकदम अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड कर लेंगे। एक एक करके हमें चिकन के पीसेस ऐड करना है और चिकन को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। चिकन को हम फास्ट फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे और एक से डेढ़ मिनट बाद हम इसकी साइड जो है पलटते रहेंगे। हर तरफ से इसे अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। चिकन हमारी यहाँ पे फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे रिमूव कर लेंगे। और इसी तरह हम अपनी बाकी की भी चिकन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब सेम ऑयल में हमें ऐड करना है प्याज। यहाँ मैंने दो बड़ी साइज़ की प्याज ली थी, उसे अच्छे से बारीक कट कर लिया था, वो ऐड कर लेंगे। और प्याज को हमें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। प्याज हमारी यहाँ गोल्डन हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन चम्मच अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद हमें इसे अच्छे से एक डेढ़ मिनट के लिए फास्ट फ्लेम पे ऐसे ही भूनना है। और अगर आपको मसाला थोड़ा सा ड्राई लगे तो आप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। हम इसे भून लेंगे अच्छे से ताकि अदरक लहसुन की सारी रॉ स्मेल चली जाए। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ टमाटर। मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, उसे अच्छे से बारीक कर लिया था, वो ऐड कर लेंगे। अगर आप चाहें तो टमाटर को मिक्सर जार में पीस लें और उसका पेस्ट ऐड कर लें। अब यहाँ हम ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी, नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और डेढ़ चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढक कर हम तब तक पकाएंगे जब तक ऑयल जो है सरफेस पे ना आ जाए।
अब ऑयल हमारा यहाँ सरफेस पे आ चुका है। बीच बीच में आप इसे चला कर देखते रहिए कि कहीं आपका मसाला जो है जल ना रहा हो। और दो से तीन मिनट लगता है हमारा मसाला जो है अच्छे से भुन जाता है। अब हमें इसमें ऐड करना है दही। यहाँ मैंने तीन बड़े चम्मच दही ली थी और इसे अच्छे से मैंने फेंट लिया था। इसे ऐड कर देंगे हम। और दही डाल के हमें वापस से इसे ढक कर पकाना है जब तक मसाला जो है अच्छे से भुन ना जाए। हमें इस मसाले को अच्छे से बार बार ढक कर पकाना है ताकि मसाले में कोई भी कच्चा फ्लेवर ना आए और ना ही हमारा मसाला जो है कच्चा लगे। अब मसाला हमारा यहाँ पे अच्छे से भुन चुका है, इसमें हमें ऐड कर लेना है दूध। यहाँ मैंने एक ग्लास दूध ऐड किया है, आप चाहें तो आधा ग्लास दूध ऐड करें। आपको जैसे भी अपनी ग्रेवी पसंद हो, थिक या फिर पतली, आप उस हिसाब से इसमें दूध ऐड कर लें। जब आपकी ग्रेवी में एक उबाल आ जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम ऐड कर लेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसके बाद हम ऐड कर लेंगे चिकन। चिकन जो हमने फ्राई करके रखी हुई थी। चिकन को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर लगभग दो से तीन मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे हम इसे पकने के लिए रखेंगे ताकि चिकन की पीसेस जो है मसाला अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। मैंने ढक कर इसे लगभग चार मिनट के लिए पकने के लिए रखा था स्लो फ्लेम पे। अब इसमें हम ऐड कर लेंगे ताज़ा हरा धनिया और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारा Kashmiri Chicken Masala जो है एकदम रेडी है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बन के तैयार होता है और आप इसे एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ कि आपके घर में ये रेसिपी ज़रूर सभी को पसंद आएगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करें और जितना हो सके मेरी इस रेसिपी को शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.